इस धर्दी पर कई सारे रेगिस्तान हैं जिन में से कई सारे रेगिस्तान ऐसे हैं कि जो काफी खोपसुरत दिखाई देते हैं और परेटकों को अपनी तरफ लुभाते हैं असल में दोस्तों ये रेगिस्तान जितने खुबसूरत दिखते हैं अंदर से ये रेगिस्तान उतने ही खतनाख होते हैं वैसे तो अकसर लोग यही समझते हैं कि अगर कोई इंसान रेगिस्तान में फस जाये तो वे पानी के बिना मारा जाएगा लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल गलत है कोई जरूरी नहीं है कि हर इंसान पानी के बिना ही मारा जाएगा आपको जानकर हैराने होगे कि रिखिस्तान के इलाकों में भी कई ऐसे जीव जन्तु पाई जाते हैं जो बेहती खतनाख होते हैं जो भी लोग इस रिखिस्तान में जाते हैं वो लोग अपनी पूरी साफधानी का समान नोहा लेके जाते हैं मगर जो लोग लापारवाही करते हैं उनकी लापारवाही उनकी मौत में तबदील हो जाती है क्योंकि दोस्तों उस रिखिस्तान में जाने के बाद इन जीवों से बचने का कोई भी रास्ता नहीं होता चलिए दोस्तों बिना देरी किये इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप से एक ही गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मुझे आपके सपोर्ट की सक्त जरूरत है आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके अपना ये सपोर्ट मुझे दे सकते हैं डायमेंड बैक रैटल स्नेक दोस्तों ये साप साथ अमेरिका वैस्टन और मेक्सिको में पाया जाता है इन रैटल स्नेक को उनकी स्पीड के लिए जाना जाता है और उनकी लंबाई तकरीबन 7 फीट और वजजन लगबग 5 किलो गराम तक हो सकती है ये साप साथ अमेरिका के इलाके के सबसे घतनाक सापों में से एक माना जाता है दोस्तों आप इस साप के इस बास से चौँक जाओगे की इस साप के शिकार करने का अंदाज ही कुछ यलग होता है ये सिकार को घात लगाने में सबसे माहिर होते हैं इसके घात लगाने के अंदाज को सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे क्योंकि दोस्तों ये सांप अपने शिकार को करीबन दो साल तक बिना खाये पिये घात लगाके बैठ सकते हैं ये अपने शिकार के लिए इतना ज़्यादा इंतिजार भी कर सकते हैं शायद कोई भी सांप इतना इंतिजार ना करता हो दोस्तों आप ये यकीन भी नहीं कर सकते कि आपके पलक जपकने तक ये सांप आपको करीबन चार बाट ड़सकता है इसी बातों से ये पता चलता है कि कि किसी भी इंसान के लिए कितना ज़्यादा घातक हो सकते हैं और यही नहीं ये अपने शिकार को इसी टेक्निक से बड़ी आसानी से मार देते हैं और उनका शिकार आसानी से कर लेते हैं The Scorpion दोस्तों रिगिस्तान में इस Scorpion का जहर कई सारे सांपों से भी काफी जादा खतनाक होता है और ये बिच्छू एमेजोन के जंगल में काफी आसानी से पाई जाते हैं दोस्तों अगर ये बिच्छू गलती से किसी भी इंसान को काट ले तो इसके पोईजन की वज़े से कोई भी इंसान बहुत जादा तड़पने लगेगा और जादा दर्द की वज़े से ही वो अपना दम तोड़ सकता है और यही नहीं इसमें सानस की भी काफी ज़्यादा प्रोग्लम होती है लेकिन दोस्तों अगर समय पे उस व्यक्ती को सही ट्रीटमेंट दिया गया तो वो बज़ भी सकता है मैं आपको बता दू कि इस बिच्चु का जहर खुद उसका तोड़ है जी हाँ दोस्तों क्यूंकि बताया जाता है कि इस बिच्चु का जहर एंटीडोट बनाने के काम आता है और आम दबा इसके हागे नाकाम हो जाती है और इसके जहर से बना एंटिटोट पूरी तरह काम करता है आप इस बात को सुनकर यकीन नहीं करेंगे कि ये बिच्चू हर साथ तकरीबन सो लोगों को मार देता है कैमल स्पाइडर दोस्तो दक्षिड अमेरिका में पाये जाने वाले ये स्पाइडर सभी मकडियों से सबसे ज़्यादा खतनाग है 6 इंच के इस मकडी को स्कॉर पियन स्पाइडर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि दोस्तो ये बिच्चू की तरह दिखाए देते हैं ये मकडी बहुत ही शातिर होते हैं ये मकडी शिकार को फसाने के लिए खुद रेत के नीचे छिप जाती है जैसे ही कोई छोटा जीब या कोई कीड़ा मकोडा इसके नजदीक आता है तो ये तुरंद उस पर हमला कर देती है और अपने शिकार को अपने कंट्रोल में कर लेती है दोस्तों वैसे तो इसका जहर इंसानों के लिए ज़्यादा खतनाक नहीं होता मगर ये मकडी अगर किसी इंसान को काट ले तो उसे इतना ज़्यादा दर्द होता है कि वो सहन ही नहीं कर पाता इन लैंड टाइपन दोस्तों अब हम बात करते हैं और टिलिया में पाई जाने वाले इन लेंड टाइपन के बारे में जो जमीन में मौजुद सबसे जहरीले सापों में से एक हैं दोस्तों इनका जहर इतना खतनाग होता है कि इसके एक बार छोड़े गए जहर से यह कम से कम 12,000 चोटे जानवरों को मार सकता है और दोस्तों टाइपन साप के जहर में मोनोटॉक्सिक जहर होता है जो शिकार के जित्म में खून को जमा देता है और तो और सिर्फ एक घंटे के अंदर ही शिकार की मौत हो जाती है और इतना ही नी दोस्तों, अगर ये इंसान को काट ले तो, फौरन ही इंसान को लखवा भी मार देता है और इसके साथ साथ रगों से खून भी बहने लगता है दोस्तों कोबरा साफ से भी जहरीले ये साफ, हमिस्सा आबादी से दूर रहना ही पसंद करते हैं ओश्ट्रिच दोस्तो दुनिया के सबसे बड़ा परिंता कहलाने वल्ला ये सुतर मुल्ग दिखने में बड़ा प्यारा होता है मगर गुसा आने पर किसी भी इंसान को या किसी भी जानवर को पल भर में मौत के घाट उतार सकता है अफरीका में पाये जाने वाला ये और्ष्ट्रिच इसका वजन तकरीबन 300 पाउंड और हाइट इसकी 9 फीड तक हो सकती है आम तोर पर और्ष्ट्रिच काफी सांथ होते हैं मगर गुसा आने पर ये अपनी पैर के ताकत से ही अच्छे अच्छों की अच्छी पिटाई कर देते हैं दोस्तों इसकी एक लाद पढ़ने से ही किसी भी जानवर ये इंसान की मौत भी हो सकती है उनकी एक आख 5 सेंटीमेटर के होती है इसलिए उनको दूर दूर के जानवर काफी आसानी से दिखाई दे देते हैं साइड वा एंडर स्नेक ये सांब 18 गंटे प्रती मिल की स्पीड से चल सकते हैं मंगर ये अपने शिकार को पकड़ने के लिए उसका पीछा नहीं करते बलकि एक जगे पर छुपकर अपने शिकार के लिए उस पर घहात लगाए बैठे रहते हैं सबसे पहले ये अपने शिकार को टार्गेट करता है फिर ऐसी जगह तलास करता है जहां पर उसके टार्गेट जीव की अच्छी खासी गतिविधी होगी और उसके अनुकूल होगी फिर उस जगह पर अपने शरीर को टेड़े मेड़े तरीके से हिला हिला कर अपने उपर आने अंजाने में ऐसी जगे पर पहुंच जाती है जहां पर एक खतरनाक शिकारी उसके लिए घात लगाए उसका अंतिजार कर रहा है शिकार के नजदीक आते ही ये खतरनाक साथ अपने शिकार को जड़ से दबोच लेता है दोस्तों क्या आपको इसका पार्ट टू भी चाह हमें कमेंट करके जरूर बताएं दुनिया के सबसे बड़े जंगल एमेजोन के बारे में आपने तो सुना ही होगा एमेजोन के जंगल हमारे प्रित्वी का फेफड़ा माना जाता है क्योंकि प्रित्वी का 20 प्रतिशत ऑक्सीजन एमेजोन के जंगल सही आता है आज की इस में हम आपको एमेजोन के जंगल से जुड़े कुछ ऐसे रहस बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप चौंग भी सकते हैं तो चलिए हम लोग चलते हैं एमेजोन के जंगल के सेर पर लैटिन अमेरिका में मौझूद ये एमेजोन का जंगल एक नहीं बलकि नव देशों में फैल हुआ है क्या आपको पता है एमेजोन के जंगल में चार आरफ से भी ज्यादा पेड मौझूद है ये पेड इतने बड़े और घने हैं कि यहां की जमीन धूप के लिए भी तरद जाती है यानि कि कई हिस्सों में सूरज की रोसनी जमीन तक पहुंच ही नहीं पाती है दुन हमारे भारत के छेतर फल से भी जाता है अब आप समझ सकते हैं कि एमेजोन के जंगल कितना ज्यादा विशाल है जो पूरी प्रिथवी के चार परसंट हिस्से में पहला हुआ है दोस्तों एमेजोन की नदी दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी है जो की चार हजार मील है लेकिन अगर पानी के स्टोरेज की बात की जाए तो आमेजोन की नदी दुनिया की सबसे बड़ी नदी है तो तो आजी अमेजोन की जंगल में अलग-लग हिस्से में अलग-लग तरिके के आधिवासी पाए जाते हैं कुछ आधिवासी तो बहुत ज़दा खतनाक होते है और कुछ आदिवासी तो बहुत ज़्यादा नमर भाव के होते हैं, जो नमर भाव के आदिवासी होते हैं, वो है मेजून की जंगल के बहारी हिस्से में रहते हैं, और वो है हमारी दुनिया से कॉंटेक्ट में भी हैं, और जल्दी ही बहारी दुनिया से उनके अच्छे संब करते रहते हैं दोस्तों अगर आपको आदिवासियों के बारे में और कुछ भी जानना है तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को जरूर दबा दें अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो हमारी आने और अगली वीडियो श्रीक जरूर देखे जाना मैं मिलता हूं आपको नेक्स वीडियो में।